तो मुझे बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे कि तुम वीडियोस क्यों ने डाल रहे हो तो स्वागत करता हूं मैं आपका फिर से एक नए वीडियो में तो अभी मैं फिलाल जा रहा हूं बैंक तो कुछ तो मुझे बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे कि तुम वीडियोस क्यों ने डाल रहे हो तो बात यह है एक्षुली कि मेरे घर पे दो डेट हो चुकी है तो उसके कारण में वीडियोस ने डाल पा रहा हूं तो मैंने रोग दी है तो मेरा प्लान है अभी कि लाइक अल्मूस्ट दो हफते के बाद मैं फिर से निकलूँगा तो मेरे गोप्रो में बैटरी नहीं था जब से मैं घर अधिये दे गोप्रा आने से पहले तो आप लोग ने में राजिस्तान सीरीज देखे होगी जैसल मेर पर मैंने एंड किया था जैसल मेर राजिस्तान ने मुझे बहुत प्यार दिया कुछ बहुत सारे अच्छे एक्स्पीरेंस थे विच बुरे एक्स्पीरेंस भी दे और बहुत सारी चीज मेंने सीखितोगे था कि है जाय क्या कि मैर आपने कियी मैंने 1000 किलोमीटर्थ और किया है तो वो सेफ है या नहीं इंडिया में देखर है कि एक अच्छा एक्सपीरेंस है अपको बहुत सारे लोगों से मिलाते हैं आपको बहुत सारी चीजे मालने पढ़त है तो मैं यहीं बोलूँगा आइसाइक बहुत सभी चीज है आपको भी करनी चाहिए बट कभी-कभी लोग बहुत बुरे होते हैं जैसे मेरे को एक बंदा मिल गया था इंट्रक उसने मेरे को दो घंटा पकाया था पर उसने मेरे को 200 प्लस किलोमेटर्स की लिफ्ट भी दी तो कभी-कभी और लोगों ने मुझे यह भी पूछा था कि आपको लिफ्ट जल्दी मिलती है देखो कभी-कभी ना लिफ्ट मिलने को दो मिनिट भी नहीं लगता और कभी-कभी तो दो-दो गंटे भी खड़े रहना पड़ता है यह हो मैंने मेरी जर्नी स्टार्ट की थी और मैंने हैचाइकिंग भी स्टार्ट किया दा वहां से तो मेरे को वहां से फर्स टाइम ही राइक वन आवर प्लस लगए थे परिलिफ्ट मिलने में मैं अभी भी अच्छे से आद है कि मुझे परिलिफ्ट स्विफ बिजार में मेरी थी और वहां से मेरा ज़नी शुरू हो गए थी तो वो शाहिद मेरा राज्स्तान से राइक ने लोगे यहां से 800 km तक का अचाई था और फिर मेरा राज्स्तान में भी अचाई किया था तो अभी कुछ ट्रावलिंग का मेरा कुछ प्लान नहीं कि अभी कहा जाना है कहा से क्या नहीं तो कुछ प्लान नहीं है अभी दो अपते बाद सोच रहा हूं निकलू में फिर से सब होने के बाद तो कुछ प्लान नहीं है कहा जाना है कहा नहीं लास्ट भी मैं अन्प्लाइट था पर बहुत अच्छे से राइक म मैंने ऐसा सुचा था वैसा हुआ नहीं तो इस से अच्छा है कि अन्प्लैंट होके चले ना बहुत सारी बैटर चीजे जो एक्सपेक्टेशन नहीं होती है उसे बैटर ही होता है तो मैं बैंक तक पहुचा तो वहाँ पे जो सिक्यूरिटी गार्ड बेठा रहता है वो बोलता है आज बैंक बंद है आज सेकेंड सैटर्डे इसले बैंक फ्लोज रहती है तो मेरे को एक टेंचन है कि जो मेरा एटियम है वह मतलब मैं जरनी से निकलने से पहले मैंने है तो मैं वहीं सोचना के बंदी होना चाहिए अभी फिर से में को मंडे को जाना पड़ेगा की मैं फिर तो दो हफ़ से ट्रैवलिं वाला लाय को डैली बेसे आती रहेगी यहां पर में वीडियो ईंड करता हूं विडियो पसंद आए हो तो लाइक करना शेयर करना रह वो झाल झाल